दोस्तों, अगर आपके पास में एक वेबसाइट है और आप उसका क्लोन क्रिएट करना चाहते हैं, लेकिन आपको नहीं पता कि आप कैसे क्रिएट कर सकते हैं, आप कंफ्यूज हो चुके हैं, तो आज की वीडियो में आप सभी को स्टेप बाय स्टेप गाइड देने वाला हूं कि आपके पास wordpress की कैसे भी कोई भी वेबसाइट क्यों ना हो, या फिर सी पैनल पर जाके आप किसी वेबसाइट का क्लोन कैसे क्रिएट कर सकते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप केवल केवल तीन से चार मिनट के अंदर अंदर आपकी वेबसाइट का क्लोन क्रिएट कर पाएंगे और मैं आपको सारी बातें स्टेप बाय स्टेप बताने वाला हूँ। कुछ गलतियां ऐसे भी लोग करते हैं जिनकी वजह से उनकी जो वेबसाइट होती है पूरी ख़राब हो जाती है। आपको गलतियां नहीं करनी है और जो जो बातें मैं बताऊं उन्हीं को बस फॉलो करते हुए जाना है। अब जिनको नहीं पता क्लोन करना होता क्या है उनको थोड़ा सा समझा देता हूँ। जस्ट मेरे पास ये एक हाथ है, इस हाथ का डुप्लीकेट अगर इधर मिल जाता है तो आप ये मान के चलो कि आप किसी चीज़ का डुप्लीकेट जब क्रिएट करते हैं तो उसको क्लोन बोला जाता है। मतलब आपके पास एक वेबसाइट है, सेम टू सेम डिट्टो के डिट्टो वैसे वेबसाइट दूसरी बना देना, वो क्लोन कहलाता है। ये काम कहाँ कहाँ पर लिया जाता है? सबसे पहला, आपके पास कोई एक वेबसाइट है, आप उस पर फ्यूचर में और इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं, उसको और अच्छा बनाना चाहते हैं, लेकिन आप डर भी रहे हैं कि ये वेबसाइट बनाने में मेरे को दो तीन महीने लग गए हैं, दो तीन दिन लग गए हैं, और अगर मैं इसमें और कोई चेंजेज करूँगा तो हो सकता है कि ख़राब हो जाए। तो उस जगह पर आप वेबसाइट का क्लोन क्रिएट कर लेते हैं और क्लोन क्रिएट करने के बाद उस वेबसाइट में इंप्रूवमेंट करते हैं ताकि इन फ्यूचर कोई भी गलती हो जाए तो आप वापस से उसको पहले जैसा कर सको। सेकंड थिंग, लोग इसको सेफ्टी पर्पज के लिए भी करके रखते हैं। तो अब आपको क्लोन कैसे क्रिएट करना है, चलिए वो सीखते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं जाता हूँ गूगल डॉट कॉम पर और यहाँ पे जाने के बाद सर्च करता हूँ domainracer, क्योंकि एक ऐसा वेबसाइट है जहाँ पर आपको बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस है, बहुत ही अच्छी सर्विस मिल जाती है। अगर मैं वेबसाइट पर जाता हूँ और आपको दिखाता हूँ तो इनके पास में आपको एक से बढ़ के एक, जैसे कि शेयर्ड होस्टिंग, वेब होस्टिंग, उसी के साथ साथ और भी प्लान मिल जाते हैं। ये ऊपर ऐड चली हुई है, हम नीचे आते हैं domainracer डॉट कॉम की जो साइट है इस पर सिंपली क्लिक कर देते हैं। मैं आपको सारा प्रोसीजर बताऊंगा, बट आप कोई भी स्टेप मिस मत करना। इस वेबसाइट पर आपको एस एस डी के साथ में लाइट स्पीड मिल जाती है, जिससे आपकी वेबसाइट बहुत ही फास्ट हो जाती है। साथ ही में इसके अंदर अगर आप देखोगे तो आपको domain, web hosting, reseller hosting, L M S hosting, V P S hosting, affiliate और भी मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं। अगर बात करते हो कॉस्टिंग की, देखो यहाँ पर आपको ना वन फोर्टी नाइन रुपीज़ के अंदर डोमेन मिलना स्टार्ट हो जाती है। और जब आप नीचे आओगे तो यहाँ पर आप देखो शेयर्ड होस्टिंग में इनके जो प्लान्स है वो फिफ्टी एट रुपीज़ पर मंथ से स्टार्ट हो जाते हैं। इतना ज़्यादा अफोर्डेबल मैंने किसी और वेबसाइट पर नहीं देखा। और अगर आपके पास में हैवी ट्रैफिक है तभी भी आप यहाँ से अच्छा खासा एक प्लान पिक कर सकते हैं आपके लिए। अच्छा, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मेरी वेबसाइट पर लॉगिन करता हूँ, क्योंकि मैं आपको बताने वाला हूँ किसी वेबसाइट का क्लोन कैसे क्रिएट करते हैं। तो देखो मेरे पास यहाँ पर मैं जाता हूँ सी पैनल में एक सर्विसेज के अंदर, और यहाँ पर मेरे पास एक सर्विस एक्टिवेट है इनका एल एम एस प्रो वाला। तो आपके पास चाहे कोई भी वेबसाइट हो, आपको सबसे पहले उसके सी पैनल में जाना होगा और सी पैनल में जाने के बाद में आपको आपकी wordpress की जो डैशबोर्ड होता है वहाँ पे जाना होगा। सिंपली मैं सबसे नीचे ही नीचे आ जाता हूँ, WordPress पे क्लिक करता हूँ और जो मेरा WordPress का डैशबोर्ड होगा मेरे को वहाँ पर लॉगिन कर लेना है। सिंपली मैंने यहाँ पे क्लिक किया और क्लिक करने के बाद में मेरे सामने ऐसा ऑप्शन आ गया। अब देखो आपके सामने यहाँ पर दिखाया जा रहा है, अगर आप नीचे आओगे तो अगर आप इस वेबसाइट का यूज करते हैं domainracer का, तो क्लोन का ऑप्शन साफ-साफ दिया गया है। आप एक बटन में आपकी वेबसाइट का क्लोन कर सकते हैं, ठीक है, बैकअप ले सकते हैं, रिस्टोर कर सकते हैं, सारा काम आप एक क्लिक में कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास में कोई और भी आ, मतलब वेबसाइट से आपने डोमेन होस्टिंग बाय किया हुआ है तो टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है। सिंपली आपको लॉगिन करना होगा आपके WordPress के डैशबोर्ड पर। यहाँ पर आने के बाद में आपके पास चाहे कोई भी प्लान हो, सब में सेम प्रोसीजर होने वाला है जो अब मैं आपको बताने वाला हूँ। तो जैसा कि मेरा WordPress का डैशबोर्ड यहाँ पे आ चुका है, सिंपली मैं क्या करूँगा, यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ वेबसाइट मेरा कैसा दिखाई दे रहा है। अगर मैं आपको वेबसाइट दिखाता हूँ तो मेरा वेबसाइट फिलहाल बहुत ही ज़्यादा नीट एंड क्लीन है और बहुत ही प्रोफेशनल लुक के साथ आपको देखने को मिलेगा। लाइक अर्थ है, होम है, अबाउट, सर्विसेज, कॉन्टैक्ट, और यहाँ पे सारे ग्राफिक्स बहुत ही अच्छे से मैनेज मैंने कर रखे हैं। लेकिन मेन चीज़ ये है कि मुझे लगता है कि मैं इसको और भी ज़्यादा अच्छा बना सकता हूँ और मुझे डर भी लग रहा है कि अगर मैंने अच्छा बनाया तो ये ख़राब भी हो जाएगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा ना, इस वेबसाइट का क्लोन क्रिएट कर लूँगा या फिर आप बोलो तो एक बैकअप ले लूँगा। अब बैकअप लेने के लिए दो ऑप्शन है, एक तो आप यहाँ पे जा सकते हैं, ठीक है, जो आपका सी पैनल है, और सी पैनल में जाके यहाँ से आप वेबसाइट का बैकअप ले सकते हैं। और सेकंड है कि आप यहाँ पे WordPress के ऊपर आ सकते हैं और यहाँ पर आने के बाद में प्लगइन्स में जाएंगे, ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे और ऐड न्यू पर क्लिक करने के बाद में एक प्लगइन मैं आपको बता रहा हूँ जो कि है डब्ल्यू पी विविड। आप इस प्लगइन का भी यूज कर सकते हैं आपकी वेबसाइट का बैकअप लेने के लिए। मैं आपको करके दिखाता हूँ। सिंपली आप ऐड न्यू पे क्लिक कर दोगे और यहाँ पर सर्च बार में जाके आप सर्च करोगे डब्ल्यू पी विविड। तो भाई ये मैं सर्च करता हूँ डब्ल्यू पी विविड और आप इसको सर्च जैसे ही करेंगे तो वैसे तो आपके सामने ना मल्टीपल ऑप्शंस आ जाएंगे, लेकिन आपको सबसे पहले वाले के ऊपर ही टच करना है क्योंकि यहाँ पर आपको दो लाख से भी ज़्यादा एक्टिव इंस्टॉलेशंस मिलेंगे, फाइव की रेटिंग है और बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने इसको बहुत ही अच्छा रेट किया है। और सबसे बड़ी बात, इनके हर एक वीक अपडेट आते रहते हैं और WordPress की हर एक वेबसाइट के साथ ही कंपेटेबल रहते हैं। सिंपली मैं इसको इंस्टॉल नाउ कर लेता हूँ, लेकिन अभी मुझे लगता है इसमें कोई दिक्कत आ रही है, ये इंस्टॉलेशन फेल हो गया है। कोई बात नहीं, आप इनमें से कोई भी टूल आपको अच्छा लगता है बैकअप करने के लिए उसको सिंपली इंस्टॉल कर लोगे। तो जैसे कि बैकअप माइग्रेशन यहाँ पे इंस्टॉल हो चुका है, सिंपली मैं इसको एक्टिवेट कर दूंगा और एक्टिवेट कर देने के बाद में मेरे पास यहाँ पे सेटिंग्स के बाद एक नया ऑप्शन आ गया है बैकअप और माइग्रेशन का। तो देखो आपके पास अलग अलग दो ऑप्शन दिए गए हैं, क्रिएट बैकअप, आप आपकी वेबसाइट का क्लोन क्रिएट करके सेव करके रख सकते हैं। सेकंड मैनेज एंड रिस्टोर, आपके पास अगर पहले से कोई भी वेबसाइट का बैकअप पड़ा है तो आप यहाँ पे उसको डायरेक्टली एक क्लिक में माइग्रेट कर सकते हैं, उसको रिस्टोर कर सकते हैं। बैकअप क्रिएट करने के लिए सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा और जो भी आपकी वेबसाइट है क्रिएट बैकअप नाउ पे क्लिक करना होगा।
जैसे आप यहाँ पर क्लिक करोगे, एक क्लिक में आपकी वेबसाइट का कंप्लीट बैकअप या फिर आप बोल सकते हैं क्लोन यहाँ पर क्रिएट हो जाएगा, जिसको आप चाहें तो आपके कंप्यूटर में सेव कर सकते हैं। आफ्टर दैट जब आपका बैकअप कंप्लीट हो जाएगा तो जब आप चाहें उस टाइम पर मैनेज एंड रिस्टोर पे जाके उसका रिस्टोर कर सकते हैं, आपकी वेबसाइट पहले जैसी हो जाएगी। तो अब आपको आपकी वेबसाइट पर चेंज करने के अंदर कोई भी हिचकिचाने वाली बात नहीं है, आप खुलकर जो चाहे चेंज कर सकते हो। अभी बोल रहे हैं कि आपकी वेबसाइट जो है 87 एमबी की है, क्या बैकअप करना चाहेंगे? यस, आप बैकअप स्टार्ट कर सकते हैं। ये प्रोसेस हो सकता है थोड़ा टाइम ज़्यादा ले जाए, तीन मिनट, चार मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट, लेकिन आपकी वेबसाइट पर डिपेंड करता है उसका साइज कितना ज़्यादा बड़ा है या कितना छोटा है, ठीक है। तो ये एक काफ़ी अच्छा प्रोसेस है, आप देख सकते हैं मेरी वेबसाइट का जो है बैकअप यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है। जो मैं चाहूँ तो अपने इसको मिनिमाइज भी कर सकता हूँ। वाओ, सारा प्रोसेस अपने आप ही हो रहा है। अब जब मेरी वेबसाइट का बैकअप हो जाएगा उसके बाद मैनेज एंड रिस्टोर पे जाके इसको चाहूँ जब सुपर क्विक माइग्रेशन से वापस यहाँ पे रिस्टोर कर सकता हूँ। कितना ज़्यादा आसान था ना। आप चाहें तो ये जो domainracer का होम पेज है, सी पैनल, यहाँ से भी बैकअप पे क्लिक करके वेबसाइट का बैकअप ले सकते हैं। और जब आपका कोई गड़बड़ हो जाए तो रिस्टोर पे क्लिक करके पहले वाली फाइल इंपोर्ट करके आप यहाँ पर वेबसाइट का वापस से क्लोन क्रिएट कर सकते हैं। तो देखा दोस्तों आपने कितना ज़्यादा आसान था ना। आप चाहे तो केवल चार से पाँच मिनट के अंदर किसी भी वेबसाइट का क्लोन क्रिएट कर सकते हैं using cPanel, using WordPress dashboard. और अगर आपको ये वीडियो देखने के बाद कोई भी दिमाग में डाउट है, आप इंस्टाग्राम पर आके मेरे से पूछ सकते हैं, आपका रिप्लाई करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा। और हाँ, अगर आपने अभी तक domainracer को चेकआउट नहीं किया है तो चेकआउट करना बिल्कुल भी मत भूलना, बिकॉज ये आपको बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस के अंदर बहुत ही अच्छी सर्विस प्रोवाइड करते हैं, जिसमें L M S hosting, web hosting, shared hosting, domain और भी मल्टीपल चीज़ें शामिल हैं। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए देखते रहिए और सीखते रहिए।